हैदराबाद का सबसे फेमस Hayderabadi veg dum biryani आज Anika Kitchen में बनेगा। आप देख सकते हैं इसमें वेज ओवरलोडेड है। ये दिखने में भी अच्छा है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। तो चलिए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं।
Namskar sawagat hai aap sabhi ka Anika Kitchen में। मैं श्वेता आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ हैदराबाद का सबसे फेमस Hayderabadi veg dum biryani की रेसिपी। हैदराबाद में बिरयानी तो बहुत बार मैंने खाया है, पर यकीन मानिए वो टेस्ट नहीं मिल पाता। Veg dum biryani जब भी ऑर्डर करती हूँ वेज उसमें से गायब रहता है। इसलिए आज मैं ऐसा veg dum biryani बनाऊंगी जिसमें वेज तो होगा और स्वाद भी होगा, सूरत भी होगा। तो चलिए हम अपना वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक शेयर ज़रूर करें।
बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले हमें biryani rice की ज़रूरत होगी। यहाँ पर मैंने 700 ग्राम के लगभग चावल को अच्छे से पानी से धो लिया है और एक कढ़ाई में मैंने डेढ़ लीटर के लगभग पानी गर्म होने के लिए रखा है। साथ में इसमें मैंने ऐड किया है जीरा, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, लौंग और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच refined oil. इससे क्या होगा कि हमारा बिरयानी खिला खिला बनेगा। साथ में मैंने इसमें तेज़पत्ता डाल दिया है। पानी में जैसे ही एक अच्छा सा उबाल आएगा, हम अपना साफ़ किया हुआ चावल इसमें ऐड कर देंगे। चावल को हमें 80% तक ही पकाना है, इसलिए आप चावल को आराम से लो फ्लेम पे 80% तक ही पकाएं, क्योंकि जो बचा हुआ 10% है वो हम जब बिरयानी बनाएंगे तो उसमें पका लेंगे। चलिए तब तक सब्जी हम रेडी कर लेते हैं। सब्जियों में मैंने लिया है बीन्स, गोभी, मटर, गाजर, आलू, शिमला मिर्च, paneer, मशरूम और कुछ kaju मैंने लिए हैं। आप यहाँ पे जो सब्जी आपको पसंद नहीं है उसे स्किप कर सकते हैं, या कुछ अगर और भी पसंद है तो आप उसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ग्रीन वाले शिमला मिर्च का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास येलो और रेड वाला शिमला मिर्च है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे एक बर्तन में मैंने दो चम्मच के लगभग जीरा डाल दिया है और डेढ़ कप के लगभग मैं इसमें दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। बिल्कुल ताज़ी दही है। साथ में मैं यहाँ पे डाल दूँगी dhaniya patta और pudina Patta. दही में मैं सारी सब्जियों को डाल दूँगी, पर याद रखें आप paneer और मटर को अलग कर सकते हैं। यहाँ पे मैं मटर डाल रही हूँ। अगर आप फ्रोजन वाले मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप सब्जियों के साथ उसे नहीं डालें, वरना वो सब्जियों में मिक्स हो जाएंगे, पता ही नहीं चलेगा कि आपने बिरयानी में मटर भी डाला है। चलिए इस तरह से सारी सब्जियों को मैंने दही में डाल दिया है।
अब यहाँ पे हम इस्तेमाल कर रहे हैं एवरेस्ट का शाही biryani masala. आपको जो भी biryani masala पसंद है आप डाल लें। मुझे यहाँ पे शाही biryani masala का टेस्ट पसंद है, इसलिए मैंने इसे डाला है। साथ में मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़े चम्मच jeera pawder, एक बड़ा चम्मच garam masala, आधा चम्मच के लगभग मैं हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच के लगभग मैं यहाँ पे धनिया पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। और साथ में हम डाल देंगे एक बड़े चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, कुछ चिली को, ग्रीन चिली को मैंने बीच से काट के डाल दिया है। चलिए अब सारी सब्जियों को हम मिक्स करेंगे। इससे पहले हम अपना चावल चेक कर लेते हैं। ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। देखिए एटी परसेंट तक ये पक चुका है। मैंने इसे बीच से तोड़ के चेक कर लिया है। अब एक बर्तन में मैं इसे छान लेती हूँ ताकि इसका सारा पानी निकल जाए और चावल हमारा फ्रेश और रेडी हो जाए। जब तक चावल का सारा पानी बाहर आता है तब तक हम सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर ज़रूरत होगी तो इसमें हम आधा कप के लगभग दही और ऐड करेंगे। ये छोटा बर्तन <laughs> मैंने ले लिया है, आप थोड़े बड़े बर्तन में इसे मिक्स करें ताकि आपको मिक्स करने में प्रॉब्लम नहीं हो। याद रखें यहाँ पे मैंने नमक नहीं डाला है क्योंकि नमक डालने से इसमें पानी छोड़ देगा, तो नमक हम लास्ट में ऐड करेंगे। तब तक हम बिरयानी के लिए जो प्याज का बेरिस्ता बनता है उसके लिए हम प्याज काट लेते हैं। इसी तरह से आप प्याज काटें क्योंकि इस तरह से जब आप इस शेप में काटेंगे तो इसको छुड़ाना आसान होगा, अलग-अलग करना इस लच्छे को बहुत इजी हो जाएगा। तो इस तरह से सारे प्याज, लगभग मैंने चार प्याज को कट कर लिया है। अब इसे मैं डीप फ्राई करूँगी। आप सरसों तेल या रिफाइंड किसी भी चीज़ में आप फ्राई कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने refined oil का इस्तेमाल किया है। चलिए इसे डीप फ्राई कर लेंगे। एक क्रंचीनेस इसमें आ जाना चाहिए। ये देखिए बहुत ही अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर का इसमें एक कलर आ चुका है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। एक टिश्यू पेपर पर आप इसे निकाल लें ताकि इसका सारा जो ऑयल है वो अच्छे से निकल जाए। तब तक हम अपनी बिरयानी को बनाने के प्रोसेस में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे मैंने पतीले में डाल लिया है चार बड़े चम्मच के लगभग ghee. अब इसमें हम kaju और paneer को अच्छे से फ्राई करके निकाल लेंगे, क्योंकि हम सब्जियों के साथ kaju और paneer का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो इसे हम अलग से फ्राई करके निकाल लेंगे। जब इस तरह से अगर आप kaju और paneer बिरयानी में डालिएगा तो वो आपके kaju paneer सब्जियों के साथ गलेंगे नहीं या फिर बर्तन में नहीं चिपकेंगे, इसलिए आप इन दोनों को इसी तरह से रेडी कर लीजिए। मैं एक एक प्रोसेस आपको बहुत इजी तरीके से बता रही हूँ, इसलिए आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिए।
चलिए यहाँ पे मैंने डाल दिया है चक्री फूल, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दो बड़े चम्मच के लगभग जीरा डाल दिया है और एक तेज़ पत्ता डाल दिया है। साथ में मैं डाल रही हूँ अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसे तेल में अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए हम पकाएंगे। सॉरी, तेल में नहीं, घी में, क्योंकि घी से इसका बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। आप चाहे तो यहाँ पर एक बड़े चम्मच butter भी डाल सकते हैं। चलिए सब्जी को हम अच्छे से मिक्स करके इसे पका लेते हैं। अब इसमें हम नमक डाल देते हैं, क्योंकि पहले अगर हम नमक डाल देते तो हमारी सब्जियों में पानी भर जाता और उसे भूनने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती। इसे ढक के हम पाँच से सात मिनट के लिए पहली बार पकाएंगे। ये देखिए इसमें ऐसे ही पानी आ गया है नमक की वजह से। चलिए यहाँ पे हम ढक्कन ढक के इसके पक, इसे पका देंगे। सब्जियों को हमें अच्छे से नहीं पकाना है, बस इसे भी हमें एटी परसेंट तक ही पकाना है, क्योंकि ये राइस के साथ भी इसे हमें पकाना है तो एटी परसेंट पर ही आप इसमें राइस डाल दीजिए। चलिए अब इसमें हम डाल लेते हैं प्याज, जो हमने बेरिस्ता बनाया है प्याज का, वो आधा हम अभी इसमें इस्तेमाल करेंगे और आधा प्याज हम बचा के रखेंगे बिरयानी को डेकोरेट करने के लिए। इसे ढक्कन बंद करके वापस से हम पाँच से सात मिनट इसे पकाएंगे। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। ये देखिए बड़ा अच्छा सा कलर आ चुका है इसमें, बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है मसाले की। ये एवरेस्ट वाली जो biryani masale होते हैं, इसमें बहुत सारे khare masale का इस्तेमाल किया होता है, इसीलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि जब आप बिरयानी में khare masale डाल रहे हैं तो थोड़ा सा कम कर दें, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा लौंग और इलायची ऐसे ही साबुत डाले हुए रहते हैं। चलिए अब सब्जियों को हम दो भाग में बांट लेते हैं, क्योंकि सब्जियां हमारे पक चुके हैं। तो इसे हम दो भाग में बांटने के लिए आधा सब्जी हम निकाल लेंगे और आधे सब्जी को हम इसी पतीला में डाल के एक कप के लगभग पानी डाल देंगे। और राइस को हम दो लेयर में, बिरयानी के राइस को हम दो लेयर में बनाएंगे। चलिए चावल डाल देते हैं। अब ऊपर से दूसरा लेयर मैं सब्जी का डाल रही हूँ। बड़ी अच्छी सी खुशबू आ रही है क्योंकि सब्जी बहुत अच्छे से भून चुका है। इस तरह से जब आप अपने हाथों से ये बना के बिरयानी घर पे खाओगे बहुत अच्छा लगेगा। यकीन मानिए आपको पूरे हैदराबाद में ऐसा veg dum biryani कहीं नहीं मिलेगा। चलिए kaju और paneer मैं अभी डाल रही हूँ, थोड़ा सा मैं बचा के रखूँगी कि ऊपर वाले पार्ट्स में जब राइस डालूँगी तब डाल दूँगी।
फिर से मैं इसे ढक देती हूँ। दूसरा लेयर हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इस पर हम डाल रहे हैं धनिया और पुदीने का पत्ता। साथ में जो kaju और paneer हमने बचा के रखे थे, वो भी डाल देंगे। और प्याज जो हमने गोल्डन ब्राउन करके भून के रखे थे, उसे भी डाल देंगे अच्छे से। इसी तरह से आप चारों तरफ़ से इसे फैला के रखें। आप यहाँ पे फूड कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपके पास kesar है तो kesar वाले दूध का इस्तेमाल आप यहाँ पे कर सकते हैं। रेड कलर का फूड कलर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ कि जब रेड और येलो कलर का जो चावल मिलता है ना बिरयानी में तो दिखने में बहुत अच्छा लगता है, स्वाद में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपके पास बिरयानी का एसेंस है तो आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऊपर से एक चम्मच देसी घी डाल दिया है और आटे से इसे कवर करके एक तावे के ऊपर 15 से 20 मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे ढक के छोड़ देंगे। चलिए अब हम अपना रायता कंप्लीट कर लेते हैं, क्योंकि बिरयानी बिना रायते का अधूरा सा लगता है। इसके लिए मैंने सालन भी बनाया है, पर सालन का वीडियो मैं पूरा नहीं ले पाई हूँ, इसीलिए सालन का वीडियो मैं आपको इसके साथ नहीं दे पाऊँगी, अलग से मैं डाल दूँगी। एक शॉर्ट्स में मैंने सालन का वीडियो पहले से डाला हुआ है, आप चाहे तो वहाँ पे जाके वीडियो देख सकते हैं। चलिए रायता के लिए हमने खीरा और गाजर को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अगर आपको पसंद है तो इसमें चुकंदर और onion भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ चाट मसाला। ये ब्लैक सॉल्ट है, काला नमक। साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ jeera pawder. इससे बहुत अच्छा सा खुशबू आता है और टेस्ट भी अच्छा होता है। ये घर पे ही मैंने jeera को भून के बनाया है। थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च डाल देते हैं ताकि दिखने में थोड़ा अच्छा लगे और थोड़ा सा इसमें हम वाइट सॉल्ट भी डालेंगे। आप चाहे तो इसमें तड़का लगा सकते हैं या धनिया पत्ती, कुछ जो आपको एक्स्ट्रा ऐड करना है ऐड कर सकते हैं, पर मुझे इससे ज़्यादा बिरयानी साल सॉरी रायता में पसंद नहीं है। चलिए 20 मिनट हो चुके हैं, अब मैं इसका आटा हटा के ढक्कन खोल के देखती हूँ। हाँ बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है इसमें। हमारा बिरयानी बनके रेडी है। इसे एक बर्तन में मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। देखिए किस तरह से एक एक दाना इसका खिला हुआ है। बहुत ही लाजवाब बिरयानी बना है। तो आप क्या सोच रहे हैं? आप इस वीडियो को पूरा देख के इसे लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो देख के बिरयानी घर पे ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि ऐसा दम बिरयानी फिर आपको होटल या फिर ढाबे में बिल्कुल नहीं मिलेगा।
मैंने अपनी बिरयानी को सालन और रायते के साथ सर्व किया है। पर बिरयानी बिना कोल्ड ड्रिंक्स के अधूरे से लगते हैं, इसीलिए साथ में मैंने कोल्ड ड्रिंक्स भी डाला है। ये देखिए, बहुत ही लाजवाब बना है हमारा बिरयानी। चलिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर लीजिएगा। Thanks for watching, bye bye.